हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आई हूप आप सब बहुत अच्छे होंगे और बहुत ठंड पढ़ रही है हमारे आतों आप लोग कैसा हाल है बताना आज है कादसी तो मैं चलिए अपना ब्लॉग स्टार्ट करती हूं आज बनाती हूं कुछ नास्ता नास्ते में देखत आप लोग के साथ अपनी रेशिपी शेयर करूंगी दिखाती हूं आप लोग को क्या क्या डालूंगी मैं अलूवाले मतर है प्याज हरी मिर्च और यह बेसन रखा है और यह सारे मसाले जो मैं इसमें डालूंगी चलिए करते हैं स्टार्ट बनाना बने रही हमारे यह इकडा ही रघ यह अब चलिए पहले हम आलो को मैश करते हैं इससे मैश कर लेकिए लेकिए हमें नालू को ऐसे मैस कर लेंगे पहले नालू का एक मसाला तयार करते हैं कि ऐसे आलू मैंने मैस कर लिए अब दिखाती है इसका मसाला बनाना देखिए मैंने इसकड़ाई में तेल डाल दिया है अब मैं इसमें आलू का मसाला तयार करूंगी इसमें डालूंगी कटी हुई प्याज और हरी मर्च और यह मसाले भी मैंने निकाल लिए बाकी की मसाले पर यह हैं यह डालूंगी देखते हैं आज कैसे रेसेपी बनती है यह वाली हमारा मैंने इसमें रिफाइन डाला था हो चुक है अब मैं इसमें थोड़ा सा जीरा डालती हुआ इसके बाद थोड़ी सी हींग इसमें हींग डाल रहेंगे थोड़ी प्याज और हरी में प्याज को हमें र्यादा लाल नहीं करना है थोड़ी सी वुलायम हो जाएगी उसके बाद हम इस प्याज को इस प्याज में हरी मत्र डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा नमक डालना है क्योंकि नमक प्याज को गला देगा इसमें अब हम इसमें यह मत्र डाल देंगे इसमें थोड़ी के हल्गी नाल में भनिया परड़ इसमें दाल के बूंएंगे इसमें प्याज में प्याज कर जाएगी तिर हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा आम्चू पॉड़ा बूला हुड़ा जीर है और एताली में इसका पॉड़ा फोड़ा ने शेकूड़ा रहे ने प्यात धूड़़ा पॉड़ा पास्टोड़ा लेगा सा इसमें विन गे लाजे नहीं प्यादों करेंगे कि इसको तके बगराईगानी है अब हम इसमें यालु जालेंगे कि यह देखिए हमारा लुका मसाला अब इसको विल्कुल तैयार करके तब दिखाते हैं अब यह देखिए विल्कुल तैयार है अब यह हम इस सालु को ठंडा करके इसकी गोलगोल टिक्किया बना देखिए जब तक हम यह बेसन गोल के रख लेते हैं इसको दिखाते हैं। एक है तब ही इसकी छोटी पेड़ी बना लेंगे делितने वेशन में हमें कई क्या चाहिए दोड़ा सा अमक को थभी में फपोड़ा से जाला है और तोड़ी सि लाल मिर्च दालूंगे ते प्रord सील मिर्च अब इसमें हम थोड़ा-thोड़ा पानी डालेंगे वैसे इसमें तो चावल का आटा भी डालो तो अच्छा भो जाता है लेकिन आज एकाद असी है तो यह चावल का आटा नी डाल लीं और हरा धनिया भी नहीं है मेरे पास यह मैं ऐसे ही तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालके पेटना है, देखिए मैंने ऐसेंग की पेड़े बना लिये, थोड़ा बचा दिया, क्योंकि हम और नैते की हैं, हमारे लिए बहुत होंगे, और ये बेशन खुल गया, और इसमें डिप करके, इसमें डालूंगे, और फिर दिखाती हूं आपको, देखिए हमारा तेल हो चुका है, इसको बहुत है, निकालेंगे, और इस बेशन में इसको डाल के, और भीरे से इसमें डाल के, तो दूसरा भी हमें, ये एक दम सारे भड़ें, धीरे-धीरे मेट करते, ये देखिए, पितने अच्छे से सिगना है, गर्मा, गर्म, बढ़िया, दम, आप लोग भी बनाएं, और सद्यों में खाएं, देखिए, बिल्कुल रेडियो होगा है, सिख्के, अब हम इनको सर्प करेंगे, देखिए, मेरे आलू बड़े की रेसिप, अगर आप लोग को पसंद आई हो, तो प्लीज लाइक करना, और शेयर करना, और बना के जरूर देखना, चलिए में अगले ब्लोग में, टाटा, बाई बाई, बज़े हैंड्सेक कराने है, बज़े काड़ माले, नहीं नहीं काटे, लुटो इदरा, चलो हैंड्सेक करा दो,